नमस्कार दोस्तों, मैं Rohit Singh Kushwaha एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम लोग ने हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में देखा था कि 1773 वाला जो एक्ट आया था, रेगुलेटिंग एक्ट, उसमें कुछ खामियां रह गई थी और इसी को दुरुस्त करने के लिए, सुधार करने के लिए British government ने 1784 में द पिट्स इंडिया एक्ट को भारत के लिए बनाया और भेजा। ये जो एक्ट है इसे East India Company act और 1784 भी कहते हैं और इस एक्ट के तहत जो भी डिफेक्ट्स रहे हैं 1773 वाले रेगुलेटिंग एक्ट के, उसको सुधारा गया है। इस एक्ट से कारण जो डुअल कंट्रोल था ब्रिटिश पोजीशन में, British government और कंपनी का, उसमें जो भी गाइडलाइंस है उसको जारी की गई थी। और ये जो एक्ट है 1784 का, ये अठारह सौ अंठावन तक इफेक्ट में रहा है। इस एक्ट का नाम द पिट्स इंडिया एक्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस टाइम ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर का नाम था विलियम पिट द यंगर और उनके नाम से ही इस एक्ट का नाम द पिट्स इंडिया एक्ट 1784 रखा गया। इस एक्ट में बताया गया कि जो पॉलिटिकल मैटर्स हैं कंपनी के, उसके लिए Board of Control का गठन किया गया और जो कमर्शियल मैटर्स हैं उसके लिए Court of Directors का गठन किया गया। Board of Control जो है उसमें उसका मेन काम है जो भी सिविल मैटर्स और मिलिट्री मैटर्स हैं उनको देखना, उसके लिए निर्णय करना, और उसके लिए वो सोल अथॉरिटी थी। Board of Control में छः लोगों का गठन किया गया और इसमें जो हेड थे वो थे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वही प्रेसिडेंट थे Board of Control के। इनके अलावा चांसलर ऑफ द एक्सचेकर और चार प्रिवी काउंसलर्स थे। और जो Court of Directors है जिसका काम कमर्शियल का एक्टिविटीज़ को देखना था, उसके लिए हमने बात कर ही ली है पिछले वाले वीडियो में। इस एक्ट ने ये बात भी कंफर्म कर दी, मैंडेटेड कर दी कि जो भी सिविल और मिलिट्री ऑफिसर्स इस कंपनी के अधीन ब्रिटेन से काम करने यहाँ आएंगे, उन्हें दो महीने के अंदर, अपनी ज्वाइनिंग के दो महीने के अंदर ही अपनी जो भी प्रॉपर्टी इंडिया और ब्रिटेन में उसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। ये प्रोसेस आज भी चलता है। अगर आप गवर्नमेंट सिनेरियो में देखें तो जो भी सरकारी कर्मचारी अधिकारी होते हैं होते हैं उनको अपनी चल अचल संपत्ति डिस्क्लोज करनी पड़ती है। मेन मेनली तो उनको जो उनकी अचल संपत्ति होती है उसे डिस्क्लोज करना पड़ता है और ये हर फाइनेंशियल ईयर में उनको करना पड़ता है। इस एक्ट ने गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी, जो कि चार लोगों की काउंसिल थी, उसको घटा के तीन लोगों का कर दिया और उसमें एक शर्त रख दी कि ये जो तीन मेंबर रहेंगे उनमें से एक मेंबर जो ब्रिटिश क्राउन आर्मी का जो कमांडर इन चीफ है वो भी रहेगा। साथ में हमने देखा था कि रेगुलेटिंग एक्ट में जो गवर्नर जनरल साहब थे उनको वेटो का पावर उनसे छीन लिया गया था, तो इस एक्ट में ये वेटो का पावर उनको वापस दे दिया गया। और इस एक्ट में पहली बार ब्रिटिश पोजीशन शब्द का उपयोग किया गया और ये कहा गया कि जो प्रेसिडेंसीज हैं मद्रास और बॉम्बे की, वो बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आएंगी। और ये कहा गया कि बंगाल प्रेसिडेंसी का जो मुख्यालय कलकत्ता है वो ब्रिटिश पोजीशन का हेडक्वार्टर माना जाएगा। मतलब इस एक्ट ने पहली बार माना कि जो East India Company ने यहाँ पे इलाके जीते हैं उनको ब्रिटिश पोजीशन कहा गया, मतलब उस पर ब्रिटेन की जो सरकार है उसने मोहर लगा दी।
और जैसा कि हमने बात की, इसमें क्लियर डिस्टिंक्शन बना दिया गया जो कमर्शियल और पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं East India Company की, क्योंकि अभी तक देखा ही जा रहा था कि ये जो कंपनी है वो राजाओं के साथ युद्ध कर रही है, राजाओं के साथ ट्रीटी कर रही है और उनकी ट्रीटी की जो शर्तें होती हैं वो भी ब्रिटेन गवर्नमेंट से नहीं पूछी जा रही थी, इसलिए जो भी पॉलिटिकल मैटर्स हैं वो उसके लिए अलग गठन कर दिया और जो Court of Directors हैं वो आपकी जो कमर्शियल मैटर्स हैं उसके लिए कर दिया। लेकिन इस एक्ट में एक बात ध्यान रखने वाली बात है कि इसने आ, किसी भी तरह के जो कंपनी के अधिकार थे उसको कम नहीं किया और कंपनी जिस तरह यहाँ पे काम कर रही थी उसी तरह काम कर रही थी, बस उसके जो ओवरऑल सुपरविज़न के जो अधिकार थे उसमें एक बाइफर्केशन कर दिया। अब कुछ इस एक्ट के ड्रॉबैक देख लेते हैं। तो इस एक्ट में भी आ, कुछ ड्रॉबैक्स ऐसे आए हैं कि इसमें किसी भी तरह की क्लैरिटी नहीं थी कि जो कंपनी की पावर है और जो ब्रिटेन की सरकार की अथॉरिटी की पावर है उसमें आ, क्या क्या पॉइंट्स एक दूसरे में आते हैं, मतलब एक तरह की जो लिस्ट है वो डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट नहीं थी। और इसमें जो गवर्नर जनरल हो गए उनको दो उनके दो मालिक हो गए, उन्हें दो मास्टर्स को सर्व करना था। एक तो उनकी East India Company खुद जिसके अधीन उनको नौकरी मिली और वो पेमेंट ले रहे हैं, और दूसरी जो ब्रिटेन की गवर्नमेंट है या ब्रिटेन की क्राउन कहूँ। और साथ में जो Board of Control और Court of Directors हैं इनके बीच में भी किसी किसी काम को लेकर जो ईगो आ जाता था और एक तरह की क्लैशेस होती थी, क्लैशेस ऑफ ऑर्डर होता था। गवर्नर जनरल के लिए भी दिक्कत हो जाती थी कि इन दोनों के ऑर्डर में किसके ऑर्डर को वो तरजीह दे। अब बात करते हैं जो अगला एक्ट है वो है चार्टर एक्ट ऑफ 1793। इस एक्ट को East India Company act 1793 भी कहते हैं और इस एक्ट ने ये तय कर दिया कि East India Company अगले 20 साल तक भारत में अपना शासन कर सकती है, अपना जो एक्टिविटीज़ है वो चालू रख सकती है। या एक तरह से कहें तो East India Company की जो मोनोपोली थी, एक अधिकार था भारत में व्यापार करने का, उसको 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया। और इस एक्ट में ये बात रखी गई कि यहाँ पे East India Company जो भी चीज़ एक्वायर कर रही है, जो भी चीज़ खरीद रही है, वो उसकी नहीं होगी, वो ब्रिटेन क्राउन की सॉवरेंटी के अधीन होगी। और ये बात बिल्कुल सख्त लहजे में कही गई थी कि East India Company भारत को अपनी बपौती या अपनी जागीर न समझे। साथ में इसमें ये कहा गया कि East India Company को मुनाफा कम कमाना या प्रॉफिट कमाना कंपलसरी हो जाएगा और जो भी वो प्रॉफिट कमाएगी उसका दस परसेंट डिविडेंड के रूप में वो ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट गवर्नमेंट है उसको देगी। ये फिक्स कर दिया कि डिविडेंड आपको टेन परसेंट तो देना ही है। साथ में गवर्नर जनरल को कुछ अधिक पावर दी गई, जैसा कि जो भी गवर्नर जनरल की काउंसिल है अगर उसके किसी डिसीजन डिसीजन से गवर्नर जनरल को मतभेद है तो वो आ, अपने डिस्क्रिप्शन से कोई डिसीजन दे सकते हैं या फिर उनकी बातों को ना मानने का भी अधिकार था।
और ऐसी ही कुछ पावर जो है, खासकर जो सिविल और मिलिट्री अफेयर्स से जुड़ी हुई थी, वो जो लोकल, जो इनके अधीन जो गवर्नर्स थे बंगाल और मद्रास के, उनको भी दे दी गई। साथ में कहा गया कि गवर्नर जनरल की एब्सेंस में एक वाइस प्रेसिडेंट जो कि उनकी काउंसिल से ही रहेगा, वो गवर्नर जनरल का जो ड्यूटीज़ है वो फुलफिल कर सकता है उस टाइम के लिए। साथ में जो Board of Control का जो कंपोजिशन है उसमें थोड़ा चेंजेस किया गया। जो पुराने लोग थे वो तो थे ही, साथ में दो जूनियर्स मेंबर्स की और इसमें एंट्री की गई और ये भी शर्त थी कि जो दो जूनियर मेंबर्स आएंगे, ज़रूरी नहीं कि वो ब्रिटेन के जो क्राउन है उनकी तरफ से नॉमिनेट हो, मतलब प्रिवी काउंसिल के मेंबर हो। साथ में ये कह दिया कि, कि जो Board of Control की सैलरीज है, एक्सपेंसेस है, डिविडेंड है, इंटरेस्ट है, वो सब East India Company को उठाना होगा। मतलब ये सारे लोगों को अपॉइंट कर रही है ब्रिटेन की पार्लियामेंट या ब्रिटेन की क्राउन, लेकिन इनका सारा खर्चा कौन उठाएगी, East India Company. साथ में ये कहा गया कि हर साल पाँच लाख रुपए कंपनी ब्रिटेन की गवर्नमेंट को देगी, जिससे उनका जो भी एक्सपेंसेस है ब्रिटेन गवर्नमेंट का वो फुलफिल हो सके। साथ में ये भी प्रोविज़न किया गया कि जो ब्रिटेन की क्राउन है, जो ताज है, वो किसी विशेष परिस्थिति में किसी मिलिट्री एक्सपेंडिचर के लिए और भी पैसा मांग सकता है इनसे। और ये कहा गया कि जो भी East India Company के बड़े अधिकारी हैं, अगर वो बिना बताए भारत छोड़ते हैं तो उनको, उनका ये जो कृत्य है ये अनुशासनहीनता में आएगा और इन, और इन, उनके खिलाफ टर्मिनेशन या उनका रेजिग्नेशन माना जाएगा। मतलब कोई व्यक्ति अगर बिना बताए भारत को छोड़ गया, कहीं और चला गया या छुट्टी में चला गया, उसने कोई लिखित सूचना नहीं दी, तो उसको हम आ, मानेंगे कि वो व्यक्ति अपनी नौकरी छोड़ना चाहता है। और इसमें कहा गया कि जो कंपनी होगी, जो East India Company है, वो अपने स्तर पर जो भी अथॉरिटी उसके अधीन आ रही हैं, जो भी लोग आ रहे हैं, उनको लाइसेंस दे सकते हैं, जिससे वो आ, किसी व्यापार कर सके। और ये जो लाइसेंस है ये लोगों को भी दे सकती है कंपनी, और को, और कोई जो अथॉरिटी है उसको भी दे सकती है। साथ में आ, ये जो पूरा तरीका बताया जा रहा है इसे country trade कहा गया। और ये भी कहा गया कि अगर कंपनी कोई एम्प्लॉई है वो भी अपने प्राइवेट कैपेसिटी में कोई व्यापार करना चाहते हैं, उसके लिए भी वो लाइसेंस ले सकते हैं। और ये जो कंपनी के एम्प्लॉयज़ थे, इनके पास हमने देखा है कि जो भ्रष्टाचार है, नेपोटिज्म या जैसे करप्शन के कारण इनके पास पैसा काफ़ी अच्छा था, तो इन्होंने फिर लाइसेंस लिए और इन्होंने जो हमारा पड़ोसी मुल्क है चाइना, वहाँ पे जो ओपियम का ट्रेड है उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और बाद में हम देखेंगे कि जो एक ओपियम वॉर होता है जिसमें चाइना बुरी तरह हारता है और बाद में उसके बहुत सारे हिस्से जो हैं वो ब्रिटेन और फ्रांस के पास चले जाते हैं। तो ये जो country trade है इसकी भी शुरुआत हम 1793 के जो चार्टर वो एक्ट है उसमें देख रहे हैं। और इस एक्ट ने 1793 का जो एक्ट है, इसने जो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन है और जो जुडिशरी फंक्शंस हैं, राजस्व काम और जो न्यायिक व्यवस्था वाले काम है, ये दोनों काम जो Maal Adalats कर रही थी, तो माल अदालत को ही इसने एक तरह से डिसअपियर कर दिया या revenue courts को हटा दिया। और अब यहाँ पे हम देखेंगे कि जो कॉर्नवालिस कोड आएगा उसके तहत एक बाइफर्केशन हो जाएगा जुडिशियल एक्टिविटीज़ और कमर्शियल एक्टिविटीज़ का।
अब बात करते हैं अपने अगले एक्ट की, चार्टर एक्ट 1813 की। इस एक्ट में बताया गया कि जो East India Company है उसकी मोनोपोली अगले 20 साल तक रहेगी। और इस एक्ट में पहली बार जो ब्रिटिश इंडियन की जो मतलब East India Company जो यहाँ पे इलाके जीते थे उसको ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने अपने यहाँ एक बिल लाकर उनको लीगलाइज कर दिया, मतलब उनको एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन दे दी गई। साथ में इस एक्ट में एक बात का जिक्र आएगा कि नेपोलियन जो कि एक तरह से उसने फ्रांस का फ्रांस का राजा था और उसने आसपास का जो यूरोपियन एरिया था उसमें काफ़ी सारे देशों को उसने अटैक किया था और अनेक्स कर लिया था। तो नेपोलियन ने ये एक एक तरह से पॉलिसी बना के रखी थी कि जो ब्रिटिश गुड्स बिक रहा है यूरोप में उसको किसी भी तरह की परमिशन नहीं हो, और उसने पूरी कोशिश की कि ब्रिटेन का जो गुड्स यूरोप में आके बिक रहा है वो ना बिके। इस वजह से जो ब्रिटेन की और कंपनियां थी, East India Company के अलावा और कंपनियां थी, वो उन्होंने ब्रिटिश क्राउन से एक गुहार लगाई कि आप East India Company की जो मोनोपोली है उसको ख़त्म करिए, क्योंकि अब हमारे पास जो बहुत बड़ा मार्केट था यूरोप वो तो अब रहा नहीं, तो हम चाहते हैं इंडिया और इंडिया के जो ईस्ट में जो कंट्रीज़ है वहाँ पे हम व्यापार करें। और इसी को देखते हुए फिर हम देखेंगे कि बाद में जो मोनोपोली है East India Company की वो ख़त्म की जाएगी। और ये सारी जो मैंने आपको कहानी बताई इसके लिए नेपोलियन ने दो आदेश निकाले थे, एक था बर्लिन Berlin decree of 1806 और दूसरा था Milan Decree of 1807। और ये दोनों जो आदेश थे इसमें कहा गया था कि ब्रिटिश गुड्स का किसी भी तरह का इम्पोर्ट यूरोपियन टेरिटरी में वर्जित है। तो इस सब को देखते हुए जब इतना ज़्यादा विरोध हुआ, East India Company की मोनोपोली का विरोध हुआ, ब्रिटेन के जो भी और व्यापारी थे वो भी चाहते थे भारत में व्यापार करने के लिए, तो यहाँ पे कहा गया कि जो East India Company है उसका भारत में जो व्यापार करने का मोनोपोली उसको ख़त्म किया जाता है, या मतलब भारत में जो भी चीज़ का व्यापार यहाँ पे कर रही है उसके लिए और ब्रिटेन की कंपनी आ सकती हैं, लेकिन East India Company का जो चाय का व्यापार था और चाइना के साथ जो ट्रेड था उसमें उसकी मोनोपोली बरकरार रखी, मतलब चाइना और चाय के व्यापार में सिर्फ East India Company काम करेगी और बाकी जो भी आ, काम करने हैं या बाकी जो व्यापार है, कुछ चीज़ सामान बेचना है, मार्केट में एंट्री करनी है, उसमें जो मोनोपोली अभी तक मिली थी East India Company को वो अब उससे छीन ली गई और इसी कारण से जो ब्रिटेन की और कंपनियां थी उनको रास्ता मिल गया, एक बहुत बड़ा बाज़ार मिल गया अपने सामान को डंप करने के लिए, जो कि नेपोलियन बोनापार्ट की वजह से उन्होंने यूरोप में खोया था, वो बाज़ार अब उनको भारत में मिल गया। और इस एक्ट ने एक तरह से जो East India Company है उसकी कमर्शियल एक्टिविटीज़ को कम किया गया और उसके एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को बढ़ाया गया और उसमें कहा गया कि East India Company चाहे तो अपने अधीन जो भी एरिया आते हैं वहाँ पे अपने खर्चे निकालने के लिए लोकल्स जो गवर्नमेंट है आ, उन उनको कह के टैक्स लगवा सकती है लोगों के ऊपर और टैक्स मतलब रेस कर सकती है और टैक्स ले भी सकती है। साथ में हमने देखा था पिछले एक्ट में दस परसेंट डिविडेंड था, उसको अब बढ़ा के टेन पॉइंट फाइव कर दिया, मतलब इतना जो डिविडेंड है वो तो आपको हमको देना ही है। साथ में ये कहा गया कि जो इंडिया इंडियन में इंडिया में कोर्ट्स हैं उसमें अभी तक जो इंडियन स्टेट के सब्जेक्ट थे वो नहीं सुने जा रहे थे, वो भी अब अलाउ कर दिए गए। साथ में यूरोपियन जो ब्रिटिश सब्जेक्ट थे उसके लिए तो अलाउ ही था। और एक बात और है कि इसमें इस एक्ट के तहत जो मिशनरीज थे उनको परमिशन मिल गई भारत में कि वो यहाँ पे आएँ और जो धर्मांतरण है उसके लिए एक शब्द आता है proselytization, तो धर्मांतरण का काम कर सके। तो मिशन मिशनरीज को इस एक्ट के तहत परमिशन मिल गई कि वो भारत में आए और अपनी ब्रांचेस खोलें। और भारत में जो क्रिश्चियनिटी है उसको बढ़ाने के लिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा मतलब धार्मिक पद था बिशप का, उसकी जो बैठक थी वो कलकत्ता में थी। तो जब ये 1813 में अलाउ किया गया कि हाँ मिशनरीज को इंडिया में अलाउ किया जाता है कि वो आए यहाँ पे अपना धर्म का प्रचार करें, अपना धर्म मतलब क्रिश्चियनिटी का प्रचार करें और बहुत अधिक से अधिक लोगों को क्रिश्चियन बनाए, तो उसके लिए उन लोगों ने कलकत्ता के बिशप से बात की और उसके बाद सारी व्यवस्था उनकी बनाई गई। और इस एक्ट में पहली बार ये प्रावधान किया गया कि जो साइंस को बढ़ावा देना चाहिए और जो इंडियन लिटरेचर है उसके रिवाइवल के लिए बढ़ावा देना चाहिए, और इसके लिए सरकार ने 1 लाख रुपए का फंड ग्रांट किया। इसको आम भाषा में कहते हैं कि एजुकेशन के लिए फंड था। और इस एक्ट ने ये बोल दिया कि अगले 20 साल तक जो भी सिनेरियो हैं East India Company के पास जो भी प्रिविलेजेस हैं वो बरकरार रहेंगे, और जो 20 साल बाद 1833 का एक्ट आएगा जिसको Saint Helena Act भी कहते हैं, उसमें हम देखेंगे कि East India Company के साथ अब क्या करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे Saint Helena Act 1833 के बारे में, जिसको हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1833 भी कहते हैं। Till then thank you, bye bye.